बुल्डोजर ने माफिया अतिक का राजनीतिक प्रभाव भी डहाया। सिध्धादनाथ की जीत का ये है बड़ा कारण। इलहाबाद पस्चमी सीट माफिया अतिक एहमत के प्रभाव की मानी जाती है। लेकिन इस चुनाओ में बुल्डोजर माफिया की राजनीति पर भी चल गया। अतिक के परिवार ने इस चुनाओ में पूरी तरह खुद को अलग रखा। कहा जा रहा है कि माफिया का भै अब नहीं रहा। यूपी में अठारवी विधान जबा के गठन के लिए हुए चुनाओ में भाजपा ने माफिया का खात्मा मुख्य मुद्दा रखा। पूरा चुनाओ विकास, कानुन वैवस्था और माफिया की अवैद संपत्ती पर बुल्डोजर चलाने पर केंद्रित रहा। विपक्ष ने भी इसे लेकर अपने तरीके से हमला बोला। इसका नतीजा रहा कि इलहाबाद पस्चिम विधानसबा सीट पर सिधात नात सिंग दोबारा जितने में सफल रहें। ये सीट माफिया अतीग एहमत के प्रभाव की मानी जाती है। लेकिन इस चुनाओ में बुल्डोजर माफिया की राजनीतिक पर भी चल गया। अतीग के परिवार ने इस चुनाओ में पूरी तरह खुद को अलग रखा। माना जा रहा है कि जो भै कभी यहां माफिया का होता था वो अब समाप्त हो चुका है। पिछले पान साल में कैबिनेट मंतरी सिधातनाथ सिंग लगातार इरहबाद पस्चिम विधानसभा में सक्री रहें। अलग अलग गाओं में जाकर लोगों के साथ बैठा करने से लेकर उनकी समस्याओं को सुनने तक के सकरात्मग नतीजे आएं। इसकी अतिरिक्त क्षेत्र में बड़ी परियुजनौ की भी अधारशिला रखे गई। तमाम स्वयम सहायता समूहों का गठन कर महिलाओं को रोजगार से जोडने का प्रयाज भी रंग लाया। खास बात ये है कि क्षेत्र में 60,000 से अधिक मुस्लिम, 80,000 दलित, 40,000 पाल और इतने ही पटेल मत दाता है। इनका धुरूवी करण कराने में भाजपा सफल रही। इलाहबाद पस्चिम विधानसभा कभी अतिक का गड़ माना जाता था। यहां से लगातार पांच बार विधायक बनने में सफल रहे। समय का चक्र घूमा और सब कुछ बदल गया। परिस्तितिया इतनी प्रतिकूल हुई कि अतिक एहमत की पत्नी शाइस था AIM-AIM से चुनाओ लड़ना चाहती थी। एहन मौके पर उन्होंने निर्ड़य बदल दिया। इसकी वज़ा पती और देवर का जेल में बंध होना वह दोनों बेटों का फरार होना था। सपा के शासन में माफिय आतीक ने शहर के कई हिस्सों में जमीनों पर कबजे किये। बहुत से निर्माण कार्य भी कराए। योगी अधितनाद सरकार ने शिकंजा कसा तमाम सबपत्यों को कबजे से मुक्त कराया। अवैद निर्माण कर भी बुल्डोजर चलाया। इनमें स्थानी विधायक सिधातनाज सिंग ने भी महत्रपूर भूमी का निभाई। ये सबी चीजें चुनाओ नतीजु को प्रभावित करने में कारगार साबित हुई।